Hi guys and welcome back to the channel Deepak Yadav Education. Welcome to the daily current affairs of third of February 2023। तो गाइस आज है तारीख 3 फरवरी 2023 और है फ्राइडे। आज की तारीख से जितने भी मोस्ट इंपॉर्टेंट Current Affairs बनेंगे उन सभी Current Affairs को हम यहाँ पर डिटेल से डिस्कस करेंगे। ये वीडियो सभी एग्जामिनेशन के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है, तो चलो शुभारंभ करते हैं। बट आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं, हर रोज़ मॉर्निंग में 5 बजे राइट टाइम ये वीडियो आपको इसी चैनल पर मिल जाता है। तो आज कौन-कौन अपने समय पर वीडियो में प्रेजेंट हो चुका है, नीचे लाइव चैट के अंदर में ज़रूर से इसके बारे में मेंशन करना। बाकी इस लेक्चर में हम लोग मेजरली Indian Express के ऊपर फोकस करते हैं, लेकिन उसके साथ साथ इंपॉर्टेंट सोर्सेज जैसे PIB, down to earth, live mint जैसे इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स को बैकग्राउंड इन्फॉर्मेशन के साथ में भी कवर करते हैं। एक छोटी सी बात और है, वीडियो का एंड बिल्कुल मिस मत करना। वीडियो का अगर आप अंत छोड़कर जाते हो तो सबसे बड़ी मिस्टेक करने वाले हो, क्योंकि वीडियो के एंड में आपको मिलेगी एक टेस्ट सीरीज। पूरे लेक्चर को फुल कंसंट्रेशन के साथ में सुनना है, फिर लास्ट में उस टेस्ट को अटेम्प्ट करना है। उस टेस्ट को अटेम्प्ट कर कर आपको कॉन्फिडेंस भी आएगा और प्लस वो टेस्ट में आपके कितने मार्क्स आए नीचे कमेंट सेक्शन में लिखना है। हर रोज़ 500 से ज़्यादा लोग उस टेस्ट को अटेम्प्ट कर रहे हैं, तो आज भी आप उसका हिस्सा बनोगे। बाकी इस लेक्चर का पीडीएफ चाहिए तो क्या करना है, आप लोग को जाना है टेलीग्राम पर, वहाँ पे जाके Deepak Yadav Education UPSC लिख देना, ये वाला चैनल मिल जाएगा। यहाँ से आप डेली बेसिस पर इस लेक्चर के पीडीएफ को डाउनलोड कर पाओगे। साथ ही साथ में अगर आप मेरे साथ में पर्सनली कनेक्ट करना चाहते हो तो उसके लिए इंस्टाग्राम पे जा सकते हो और वहाँ पे अगेन आपको Deepak Yadav Education लिखना है, मेरा प्रोफाइल मिलेगा। 11,000 से ज़्यादा लोग जुड़ चुके हैं, आप भी मेरे साथ में पर्सनली जुड़ सकते हो। चलो फिर बिना कोई टाइम वेस्ट किए स्टार्ट करते हैं आज के सेशन को। आज का सबसे पहला आर्टिकल काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। इस आर्टिकल को आप लोग GS paper number 3 science and tech के पॉइंट ऑफ व्यू से लिंक कर पाओगे। हम बात करेंगे मॉलिक्यूलर क्लाउड्स के बारे में, तो ये मॉलिक्यूलर क्लाउड्स क्यों क्या हैं वो सब आपको पता चलेगा। पहली चीज़ देखो, हर एक आर्टिकल को मैं बिल्कुल क्रिस्प वे में कवर करूंगा, यानी केवल और केवल काम की इन्फॉर्मेशन जहां पे एग्जामिनेशन में सवाल बनेगा बस उतनी बात यहाँ पे डिस्कस की जाएगी। हर एक आर्टिकल जो मैं डिस्कस करूंगा वो न्यूज़ में क्यों है वो आपको ऊपर ये ब्लू कलर के पैरा में पता चलेगा। बाकी इसके रिगार्डिंग जो बैकग्राउंड इन्फॉर्मेशन होगी वो सब आपको नीचे पता चलेगी कि जहां पे एग्जामिनेशन में जहां से सवाल बनेगा वो सारा का सारा इन्फॉर्मेशन वहां पे होगा। ठीक है, तो यानी कि आपका करंट प्लस स्टैटिक दोनों का ये मिक्सचर देखने को मिलता है। तो जो पहला न्यूज़ आर्टिकल है हमारा मॉलिक्यूलर क्लाउड, ये न्यूज़ में क्यों है? क्योंकि रिसेंटली एक इंटरनेशनल टीम है एस्ट्रोनॉमर्स की, इन्होंने हाल ही में ये जो मॉलिक्यूलर क्लाउड है ना, इसका जो बहुत डार्क वाला रीजन है, बिल्कुल आप कह सकते हो कि अंधेरे वाला रीजन भी है इस क्लाउड के अंदर में, और वो बहुत ठंडा रीजन कहलाता है। वहाँ पर कुछ आइसिस को यानी कुछ बर्फ़ यहाँ पे ढूंढे हैं, उन बर्फ़ की डिस्कवरी की है, जिस वजह से यहाँ पर ये मॉलिक्यूलर क्लाउड्स काफ़ी ज़्यादा चर्चा में है। तो क्या होते हैं मॉलिक्यूलर क्लाउड्स, आओ अब हम यहाँ पर पॉइंट पर आते हैं। ये तो आपने समझ लिया कि यहाँ करंट इशू में क्या है, लेकिन जब तक आपको पता नहीं होगा मॉलिक्यूलर क्लाउड्स तब तक यहाँ पर ये आर्टिकल किसी काम का है नहीं, ठीक है ना। तो मॉलिक्यूलर क्लाउड्स को समझने के लिए नीचे आपको ये बैकग्राउंड डेटा कवर करना होगा।
ये एक इंटरस्टेलर क्लाउड ऑफ गैस है। इंटरस्टेलर मतलब ये यहाँ पे आप देखोगे ना तो एक जमाव है, यानी कि कलेक्शन है किस चीज़ का। यहाँ पे गैस है बहुत सारी, बहुत सारे डस्ट आपको देखने को मिलेगा, यानी कि बहुत सारा धूल मिट्टी भी देखने को मिलेगा, उससे मिलकर बना हुआ यह पूरा का पूरा यहाँ पे एक क्लाउड नजर आता है। मोस्ट कॉमन फॉर्म यहाँ पर जो देखने को मिलता है वो है हाइड्रोजन। हाइड्रोजन भी आपको नजर आएगा। और दूसरे ये जो क्लाउड्स बनते हैं इस डस्ट से, गैस से जो ये क्लाउड्स बनते हैं, इनका टेम्परेचर बहुत कम होता है। मैंने आपको बताया ना, ये बिल्कुल यहाँ पे कुछ कुछ ऐसे रीजन है जो कि बहुत ठंडे होते हैं इस क्लाउड के अंदर में। तो ये क्लाउड का जो टेम्परेचर है वो बहुत लो होता है, जस्ट 10 टू 30 केल्विन के आसपास यहाँ पे बताया जा रहा है। ये इस प्रकार का टेम्परेचर आपको देखने को मिलेगा। और यहाँ पे आप देखोगे कई कई मॉलिक्यूलर क्लाउड्स ऐसे होते हैं जो कि बहुत बहुत बड़े साइज़ के होते हैं, ठीक है। इन क्लाउड्स का यानी जो मान लो ये बादल बन गया, इनके बीच का जो सेंट्रल रीजन होता है, जो मेन रीजन आपको देखने को मिलेगा, वो बिल्कुल छिपा हुआ होता है, उसको हम लोग देख ही नहीं सकते, क्योंकि ये क्लाउड पूरी तरह से डस्ट से मिलकर बना हुआ है, गैसेस से मिलकर बना हुआ है, तो इसमें कुछ दिखाई नहीं पड़ता है। ये पिक्चर आप देख पा रहे होंगे, है ना। इसका जो मिडिल वाला रीजन है, सेंट्रल वाला रीजन, वो तो हम देख ही नहीं सकते, आप ऐसा कह सकते हो, क्योंकि वो बिल्कुल धुंधला है, बहुत सारी डस्ट बीच में आ जाती है उसकी वजह से। देन फिर भी हमने इन क्लाउड्स के कोर तक जाने की कोशिश की, इन क्लाउड्स के बिल्कुल भीतर जाने की कोशिश की है। कैसे कोशिश की है, तो यहाँ पर रेडियो और इंफ्रारेड वेवलेंथ्स का इस्तेमाल किया गया है, जिसकी मदद से हम क्लाउड्स के कोर तक पहुँचे हैं। दूसरा यहाँ पे बोला जा रहा है कि ये जो क्लाउड्स हैं ना, ये हमारे जितने भी स्टार हैं, जितने प्लैनेट्स हैं, उन्हीं का रॉ मटेरियल नज़र आता है। प्लस यहाँ पे लंबे समय तक ये क्लाउड्स टिकते नहीं हैं, है ना। तो इसके बारे में इन्फॉर्मेशन में पता चलती है। आपने कभी न कभी डार्क नेबुला के बारे में सुना होगा। मैंने The Hindu के अंदर कई बार डार्क नेबुला या डार्क क्लाउड के बारे में आपको पढ़ाया हुआ है। तो बिल्कुल वही सिमिलर कॉन्सेप्ट आपको इन मॉलिकुलर क्लाउड्स का देखने को मिलता है। तो अब मैं आपको थोड़ा सा और डिटेल से लेकर चलता हूँ। तो जो डार्क नेबुला या डार्क क्लाउड है, ये क्या होता है? ये हमारे मॉलिकुलर क्लाउड का ही, ध्यान से सुनना, ये डार्क नेबुला हमारे मॉलिकुलर क्लाउड का ही बीच का एक हिस्सा होता है। मान लो एक बहुत बड़ा सा मॉलिकुलर क्लाउड है, इसमें एक बहुत ज़्यादा गहरा सा हिस्सा देखने को मिल जाएगा, बहुत ज़्यादा गहरा सा, डेंस सा, घना सा हिस्सा देखने को मिल जाएगा, वो हमारा डार्क नेबुला होता है। इवन यहाँ पर डार्क नेबुला इतना ज़्यादा घना होता है ना कि इसके पीछे अगर कुछ चीज़ है तो वो दिखाई नहीं पड़ती। एग्जैक्टली आप ऐसा देख सकते हो। मान लो यहाँ पर पीछे सितारे चमक रहे हैं, सितारे चमक रहे हैं और यहाँ पर ये डार्क नेबुला है, तो यहाँ पे डार्क नेबुला आप देख पा रहे होंगे, जो पीछे सितारे चमक रहे होंगे ना, वो लाइट बाहर आकर दिखाई भी नहीं पड़ रही है, ठीक है। तो ये भी एक प्रकार के मॉलिकुलर क्लाउड्स ही होते हैं, आप ध्यान रखना। अगर आपसे यहाँ पर पूछा जाए मॉलिकुलर क्लाउड्स और नेबुला के बीच में क्या डिफरेंस है, कोई ज़्यादा डिफरेंस आपको यहाँ पे नहीं देखने को मिलता है, ठीक है। और ये जैसे डार्क नेबुला वाला रीजन है ना, ये वही रीजन है जहाँ से नए नए सितारे बनते हैं, नए नए स्टार्स जो है ना वो बनते हुए नजर आते हैं। मैंने आपको बताया था ना अभी, ये रॉ मटेरियल आपको देखने को मिलता है हमारे स्टार्स का। तो यानी कि यहीं से जो सितारे, यहीं से स्टार हैं वो फॉर्म होने स्टार्ट होते हैं। और ये जो रीजन है यहाँ पे आपको, यानी कि ये जो डार्क नेबुला है इसके अंदर आपको ढेर सारा हाइड्रोजन और डस्ट पार्टिकल्स देखने को मिलेगा, जैसे मॉलिकुलर क्लाउड में देखने को मिलता है, मैंने आपको बताया था, है ना।
बस इतना ध्यान रखना, ये रीजन है जहाँ पे नए स्टार्स, नए जो सितारे हैं वो यहाँ पर बनते हुए नजर आते हैं। I hope आपको यहाँ पर क्लैरिटी मिल चुकी है। मॉलिक्यूलर क्लाउड क्या होता है, डार्क नेबुला क्या होता है, दोनों के बीच का डिफरेंस क्या है, प्लस ये न्यूज़ में क्यों है वो भी आपको समझ में आ गया। आते हैं नेक्स्ट इंपॉर्टेंट न्यूज़ आर्टिकल की तरफ। अगला आर्टिकल जो है ना वो हमारे एग्जामिनेशन के लिए बहुत रेलिवेंट है। इसको आप लोग GS paper number three defence and security के पॉइंट ऑफ व्यू से लिंक कर पाओगे। यहाँ पे हम बात करेंगे लाइट लाइट टैंक जोरावर के बारे में। तो लाइट टैंक जोरावर भारत का ये वाला टैंक है जो कि भारत ने डेवलप किया है। तो इसका कोई ज़्यादा भारी वजन नहीं है, हल्का वजन है और ये काफ़ी ज़्यादा इफेक्टिव माना जा रहा है। तो इसके फीचर्स के बारे में बात करेंगे, काफ़ी अलग अलग तरीके से आपसे क्वेश्चन बन सकते हैं। आपको पूरे अच्छे तरीके से लेक्चर सुनना है, लास्ट में उस टेस्ट को अटेम्प्ट करना है, ठीक है। तो न्यूज़ क्या है, न्यूज़ यहाँ पर है कि हाल ही में एक रिपोर्ट आई है और वो जो रिपोर्ट है उसके अकॉर्डिंग बात करें तो हमारा जो डीआरडीओ है, that is defence research development organisation, और L N T, L N T मतलब है लार्सन एंड टूब्रो, ठीक है ना। तो डीआरडीओ और एल एन टी दोनों ने मिलकर क्या किया है, जोरावर लाइट टैंक को डेवलप किया है। और ये यहाँ पर अभी कह सकते हो कि स्क्रूटिनी के अंदर में है और जल्दी हम लोग इसको लेकर आने वाले हैं, ठीक है। और डिफेंस एक्विजिशन काउंसिल ने, यानी कि जो डीएसी है, आपको पता होगा हमारे जो डिफेंस जितने भी हमारे आर्म्ड फोर्सेस हैं ना, इनको कोई हथियार चाहिए होता है तो डिफेंस एक्विजिशन काउंसिल उनके लिए परचेज करता है, ये एक अप्रूवल देता है। तो इन्होंने यहाँ पर अप्रूवल दे दिया है। लगभग 354 इस प्रकार के जोरावर टैंक्स को परचेज किया जा रहा है जो कि मेक इन इंडिया होंगे, यानी कि भारत के अंदर इन टैंक्स को बनाया गया होगा, ठीक है। तो क्या होता है लाइट जोरावर टैंक, आओ थोड़ा डिस्कस करते हैं। ये तो आपने करंट इशू समझ लिया, अब यहाँ पे फैक्चुअल डेटा को जानते हैं जहाँ पे एग्जामिनेशन में सवाल बनेगा, ठीक है। तो ये जो टैंक है एक इंडिजीनियसली डिजाइन और डेवलप टैंक है, मतलब यह है कि भारत के अंदर हमने इसको डिजाइन किया और पूरी तरह से हमने इसको डेवलप किया है। हमारे भारत में कौन सी बॉडी जो कि इसको डेवलप कर रही है, तो डिफेंस का जब भी कोई यहाँ पर इक्विपमेंट डेवलपमेंट हो रहा होता है तो वो उसको डीआरडीओ करता है। तो डिफेंस रिसर्च डेवलपमेंट ऑर्गेनाइजेशन ने कोलेब्रेशन किया लार्जर एंड टूब्रो के साथ में, देन उसके बाद में जाकर मिलकर यहाँ पर इस टैंक को डेवलप किया गया है। इस टैंक के अपने आप में कुछ रेलिवेंट फीचर्स आपको नजर आएंगे और वो फीचर्स जैसे कि यहाँ पे अगर हम बात करें तो बोला जा रहा है यहाँ पर देखो एक होता है टैंक्स ना जो कि मेन ज़्यादा पहाड़ी इलाके पर नहीं चल सकते, इस प्रकार की प्रॉब्लम्स मेजरली टैंक्स को देखने को मिलती है, बट ये अलग अलग टेरेन पर ऑपरेट कर सकता है ऐसा बोला गया। हाई ऑल्टीट्यूड एरिया में मतलब बहुत ऊंचाई पर कोई जगह है तो वहाँ पर भी ये आराम से ऑपरेट कर सकता है, वो बातें बताई जा रही हैं। दूसरा हाईली ट्रांसपोर्टेबल है, इसको हम कहीं पर भी बहुत जल्दी बॉर्डर्स पर तैनात कर सकते हैं और अभी इंडिया और चीन के बॉर्डर पर ही इसको तैनात किया जाएगा, चीन को टक्कर देगा ये वाला टैंक, ये बताया जा रहा है। देन उसके बाद में इसके अंदर काफ़ी सारे अलग अलग मॉडर्न टेक्नोलॉजीज़ का यूज़ किया गया है, जो नई प्रकार की टेक्नोलॉजी है, जैसे आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस हो गया, ड्रोन इंटीग्रेशन हो गया, इस प्रकार की टेक्नोलॉजीज़ का यूज़ किया गया है। इसका वज़न कितना है तो 25 टन से भी कम का वज़न देखने को मिलेगा और बोला यह जा रहा है कि इसका जितना ही वज़न कम है उतना ही ज़्यादा पावरफुल ये टैंक है।
इसके वजन से कोई लेना देना नहीं है, इसको बहुत पावरफुल बनाया गया है, सुपीरियर टैंक बनाया गया है, इसको काफ़ी सारी प्रोटेक्शंस भी यहाँ पे प्रोवाइड करवा रखी हैं। तो इसकी टैंक की खास बात है। अच्छा, अब आपके दिमाग में एक सवाल आएगा, इस टैंक का नाम जोरावर ही क्यों रखा? तो जोरावर कौन थे, आओ जानते हैं। ये मिलिट्री जनरल थे जिनका पिक्चर आप देख पा रहे होंगे, जोरावर सिंह कालुरिया, ठीक है ना। इन्होंने यहाँ पर सर्व किया था अंडर द जम्मूज राजा गुलाब सिंह, जो जम्मू के राजा थे राजा गुलाब सिंह नाइनटीन सेंचुरी के समय पर, तो इनके अंडर में इन्होंने as a military general serve किया था। प्लस यहाँ पर इनको अलग अलग तरीके से सम्मानित किया गया है क्योंकि इन्होंने कई सारी जगह पर बहुत अच्छे से जीत हासिल की थी, चाहे वो आप देख पाओगे हिमालयाज हो गए, उसके बाद लद्दाख, तिब्बत, बल्तिस्तान, स्कार्दू, बहुत सारे एरिया में यहाँ पर उन्होंने जीत हासिल की है, ठीक है। तो इन्हीं के नाम के ऊपर इस टैंक का नाम रखा गया है लाइट टैंक जोरावर, ठीक है। क्लियर हो गई बात? तो कहीं से भी सवाल बन सकता है, ध्यान रखना। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट न्यूज़ आर्टिकल पर आता है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। इसको भी आप लोग GS paper number three defence and security के पॉइंट ऑफ व्यू से लिंक कर पाओगे। आज से लगभग दो तीन दिन पहले मैंने The Hindu के वीडियो में एक थंबनेल लगाया था, आपको याद होगा इस प्रकार का, है ना, कि जो हमारी फोर्सेस हैं, जो हमारी आर्मी है, उनके लिए हम लोग क्या कर रहे हैं, जेट पैक सूट को परचेज कर रहे हैं। जेट पैक सूट को परचेज करना स्टार्ट कर दिया गया है, यानी कि इस प्रकार से सूट वो पहनकर, इस सूट में पीछे एक सिलेंडर है, यहाँ पर इस प्रकार से यहाँ पर आपको हाथ में दिख रहा होगा, तो ये जो सूट है ये पहनकर जो इंसान है वो उड़ सकता है। तो इस प्रकार से सूट को यहाँ पे हमारी आर्मी के लिए परचेज़ किया जा रहा है। इस सूट के साथ साथ दूसरी चीज़ जो परचेज़ की जा रही है वो है आर्मी रोबोटिक म्यूल। जो आर्मी रोबोटिक म्यूल है ना, वो इस प्रकार से दिखाई पड़ेगा। यहाँ पर जैसे म्यूल होता है, जो खच्चर होता है ना, खच्चर के बारे में आपने समझा होगा, तो खच्चर के अंदर काफ़ी ताकत होती है। खच्चर ऊंचे ऊंचे पहाड़ों पर बहुत सारा सामान लेकर चले जाता है, ढोता रहता है सामान, है ना, उसके पैरों में बहुत जान बताई जाती है। तो उसी प्रकार की चीज़ आपको यहाँ पर ये रोबोटिक वे में देखने को मिलेगा। इसका नाम ही रोबोटिक म्यूल रखा गया है। ये म्यूल की तरह काम करेगा, लेकिन रोबोट की रोबोट की फॉर्म में इसको बनाया गया है। यानी पहाड़ के ऊपर अगर आपको सामान ले जाना है तो बहुत आराम से रोबोट काम करेगा, यानी यहाँ पर भी हमारी आर्मी को एक सपोर्ट मिलेगा। दूसरी चीज़ ये परचेज करने के लिए यहाँ पर हम रेडी हैं। और तीसरी चीज़ यहाँ पर आ जाता है टेथर्ड ड्रोन्स। तीसरी चीज़ क्या है, टेथर्ड ड्रोन्स, ठीक है, वो हेडिंग डली हुई है। तो मैंने आपको इधर आर्मी ये रोबोटिक म्यूल के बारे में पढ़ा रखा है पहले, जेट पैक सूट के बारे में पढ़ा रखा है पहले। अब बात आती है टेथर्ड ड्रोन्स की, तो टेथर्ड ड्रोन्स को कवर करेंगे, एक नया सा ये कॉन्सेप्ट है। तो हमारी मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस ने इसके बारे में चर्चा की है कि हम ये तीनों चीज़ें जल्दी लेकर आएंगे अपने आर्मी को एक सपोर्ट देने के लिए। तो टेथर्ड ड्रोन्स क्या होता है, आपने ड्रोन तो वैसे सुना होगा, नॉर्मल रोबोट से जो आपके पास में एक रिमोट है बेसिकली, उससे आप उड़ा रहे होते हो ड्रोन को। आज के आजकल के समय पर शादी पार्टी के अंदर भी जो शूटिंग वगैरह हो रही है वो बहुत ज़्यादा ड्रोन से होती है, आपने देखा होगा, है ना। तो जो यहाँ पर टेथर ड्रोन से इसकी बात करेंगे तो टेथर ड्रोन एक अनमैन्ड एरियल व्हीकल है, यूएवी इसको कह सकते हो। उस पर कोई इंसान नहीं बैठा हुआ है, नीचे रिमोट से इसको कंट्रोल कर कर हम लोग उड़ा रहे हैं, लेकिन वो तो नॉर्मल वाले हैं। एक होता है टेथर्ड। टेथर्ड ड्रोन की पता है एक खास बात होती है। खास बात यहाँ पर क्या होती है कि ये हमारे एक स्टेशन से कनेक्टेड होता है। हम लोग ज़मीन पर रखा हुआ एक बेस स्टेशन बनाते हैं और बेस स्टेशन के अंदर एक वायर आपको ये दिख रहा होगा, इस केबल से यहाँ पर ये ड्रोन कनेक्टेड होता है। मतलब इसकी ज़्यादा लिमिट नहीं है, ज़्यादा दूर तक ज़्यादा इधर उधर नहीं उड़ सकता। हम लोग यहाँ पर इसके साथ में कनेक्ट कर कर ही इसको उड़ा पाते हैं।
तो इसके अंदर एक बेस स्टेशन है जिससे यहाँ पर ड्रोन कनेक्ट है। ध्यान रखना यही हमारा टेथर ड्रोन है। आपसे सवाल बन सकता है बहुत इंपॉर्टेंटली कि टेथर ड्रोन कौन सा है, तो आप समझना ये बाकी ड्रोन से अलग है। बाकी ड्रोन की एक लिमिट होती है, आप आराम से उसको कहीं पर भी उड़ा सकते हो, बट इसके साथ में एक पावर स्टेशन अटैच है, ठीक है ना। तो ये जो ड्रोन है ना ये ऑपरेट कर सकता है पूरी तरह से, इसके कुछ अपने आप में कुछ टास्क हैं, मतलब ये हर चीज़ के लिए यूज़ नहीं आएगा, कुछ टास्क हैं इसके, जैसे कि कोई डेटा कैप्चर करना हो, कहीं से किसी का डेटा निकालना हो, डेटा को कैप्चर करते हुए करने के लिए यहाँ पर इसका यूज़ कर सकते हैं और इसके ऊपर हम ज़्यादा विश्वास कर सकते हैं। जो हमारे नॉर्मल ड्रोन्स होते हैं ना उनमें गलतियाँ हो सकती हैं, उनमें ह्यूमन एरर या कोई दूसरा एरर हो सकता है, लेकिन इसके अंदर कोई एरर कोई गलती नहीं हो सकती, ये आपने ध्यान में रखना है। इसीलिए यहाँ पर इसके नीचे पावर स्टेशन लगाया गया है, ठीक है। जो टेथर ड्रोन्स होते हैं यहाँ पर ये बोला जा रहा है कि यहाँ पर जो टेक्निकल और ह्यूमन एरर होता है वो ना के बराबर होता है, क्योंकि हम इसको काफ़ी बार टेस्ट कर चुके हैं। देन टेथर ड्रोन्स की अगर हम लोग बात करें तो एक सिक्योर लाइन ऑफ कम्युनिकेशन देता है, यानी कि आपने यहाँ पर डायरेक्टली एक ग्राउंड पर स्टेशन लगा रखा है, ये ऊपर ड्रोन कनेक्ट है, इनके बीच में जो कम्युनिकेशन है वो बिल्कुल सिक्योर रहेगा, कोई भी कहीं से भी डेटा कोई भी यहाँ पर आपका नहीं पकड़ पाएगा। दूसरा, यहाँ पे आपको जीपीएस नेविगेशन वगैरह की कोई रिक्वायरमेंट नहीं होगी, आराम से आपका ये सारा का सारा काम पावर स्टेशन ही करेगा। जो दूसरे बाकी नॉर्मल ड्रोन्स होते हैं वहाँ पे एक बैटरी की ज़रूरत पड़ती है और वो बैटरी से आपको पता होगा यहाँ पर वो ज़्यादा समय तक नहीं रुकेगा, वो बैटरी पर ड्रोन चलता है। बट यहाँ पर अगेन ये पावर स्टेशन इसको सपोर्ट करता रहेगा, तो अगेन एक और सपोर्ट मिलता है। दूसरा, यहाँ पे जो नॉर्मल वाले ड्रोन्स होते हैं वहाँ पे आपको पता होगा एक इंसान चाहिए जो कि क्या करेगा, रिमोट से उस ड्रोन को उड़ाएगा। लेकिन यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे कोई भी ऑपरेटर की आवश्यकता नहीं है, यहाँ पर कोई भी पायलटिंग स्किल्स की आवश्यकता नहीं है, ये सारा का सारा काम ऑटोमेटिकली ये जो पूरा का पूरा यहाँ पे आप कह सकते हो कि बॉक्स है ये करने वाले, स्टेशन करने वाला है। तो ये टेथर ड्रोन होता है, इनका काम है मेजरली डेटा को कैप्चर करना, इधर उधर का डेटा कलेक्ट कर कर नीचे हमें प्रोवाइड करवाना। और सबसे अच्छी बात यहाँ पर एरर बहुत कम है, तो इससे अच्छी बात क्या है, है ना। आई होप आपको ये बातें क्लियर हो चुकी होंगी टेथर ड्रोन्स क्या हैं। आगे आते हैं उसके बाद में नेक्स्ट इंपॉर्टेंट न्यूज़ आर्टिकल पर। इसके बारे में भी मैंने चर्चा की हुई है पहले, लेकिन वापस से Indian Express के अंदर आर्टिकल आया तो मैंने सोचा चलो रिवीजन कर लिया जाए। काफ़ी सारे लोग होंगे उन्होंने The Hindu का वीडियो नहीं देखा होगा, लेकिन आर्टिकल बेहद इंपॉर्टेंट है, इस वजह से मैं इस वीडियो में भी कवर करवा देता हूँ। बात की जा रही है inner core of the earth के बारे में। देखो, पृथ्वी का जब आप स्ट्रक्चर देखते हो तो अंदर बहुत सारी लेयर्स हैं। एक लेयर ये है, एक लेयर ये है, एक लेयर ये है और एक लेयर ये है। आपको बेसिकली चार लेयर्स दिख रही होंगी। यानी सबसे अंदर वाली जो लेयर है ना वो इनर कोर कहलाती है। एक छोटी सी बॉल आपको नजर आएगी और ये बॉल सबसे ज़्यादा ठोस होती है, सॉलिड बॉल होती है और बहुत गर्म होती है, ठीक है ना, बहुत गर्म होती है और सॉलिड सी बॉल यहाँ पर देखने को मिलती है। ये भी घूम रही होती है, स्पिन हो रही होती है। तो इसको लेकर काफ़ी सारे न्यूज़ आर्टिकल पिछले कुछ समय पर पब्लिश हुए हैं कि ये जो इनर कोर है ये घूमना बंद कर दिया है। इस इनर कोर ने घूमना बंद कर दिया था बीच में, और अब तो ये रिवर्स में घूम रहा है, जिधर पृथ्वी घूम रही है उधर नहीं, ये उसके अपोजिट डायरेक्शन में घूमता हुआ भी नजर आया, ठीक है। तो ये चीज़ें यहाँ पे पता लगाई गई थी जिसकी वजह से इनर कोर चर्चा में था। ये तो आपने न्यूज़ आर्टिकल समझा, लेकिन एग्जामिनेशन में यूपीएससी पहले भी इनर कोर को लेकर सवाल पूछा हुआ है कि इनर कोर किस चीज़ से मिलकर बना हुआ है, ठीक है। तो आओ डिस्कस करते हैं आखिरकार पृथ्वी का inner core, inner most area क्या होता है।
स्ट्रक्चर की बात करेंगे तो ये बिल्कुल एक सॉलिड मेटेलिक बॉल है। मैंने आपको बताया बिल्कुल ठोस एक बॉल देखने को मिलती है जो कि किससे बनी है, आयरन से। यही सवाल यूपीएससी ने पूछा था, तो ध्यान रखना है ये जो मेन बॉल है इनर कोर वाली, ये आयरन से बनी हुई है। जो इनर कोर होता है बहुत ज़्यादा सॉलिड होता है, बहुत ज़्यादा ठोस होता है। ठोस इसलिए होता है क्योंकि इसके ऊपर और भी ढेर सारी लेयर्स आ जाती हैं। तो आप सोच रहे होंगे ये इतनी सारी लेयर है तो ये तो पिचक जाना चाहिए, तो इतना ठोस क्यों हुआ? ये ठोस इसलिए है क्योंकि इनर कोर के बाहर जो आउटर कोर वाली लेयर है ना, ये वाली जो लेयर है ये लिक्विड फॉर्म में है, अंदर वाली सॉलिड फॉर्म में है इनर कोर वाली, लेकिन इसके आउटर वाली लिक्विड फॉर्म में है। अब लिक्विड फॉर्म में इस वजह से यहाँ पर ये हमारी जो इनर कोर है वो as it is solid form में बची हुई है, ध्यान रखना, ठीक है। तो ये थोड़ा अलग है, आउटर कोर हमारी लिक्विड में, इनर कोर हमारी सॉलिड फॉर्म में है। हमारे इनर कोर का रेडियस के बारे में चर्चा करें तो लगभग 1220 किलोमीटर यहाँ पे इसका रेडियस है, 1220 किलोमीटर गोलाई में यहाँ पर ये पूरा बॉल जो है वो फैला हुआ है। और इन दोनों के बीच में यहाँ पर एक बाउंड्री आती है, ध्यान रखना, हमारे आउटर कोर और इनर कोर के बीच में जस्ट एक बाउंड्री आती है, एक लाइन आती है। उस लाइन को हम क्या बोलते हैं, लेमन सेस्मिक डिसकॉन्टिन्यूटी। ये आपसे क्वेश्चन बन सकता है कि लेमन सेस्मिक डिसकॉन्टिन्यूटी एक प्रकार की बाउंड्री है, ये कहाँ पर पाई जाती है या पृथ्वी के स्ट्रक्चर में कहाँ पर देखने को मिलती है। तो आउटर कोर और इनर कोर के बीच में, जैसे आप देखोगे ये पृथ्वी है, crust, mantle, outer core, inner core ये हुआ, तो आउटर कोर और इनर कोर के बीच में जस्ट एक लाइन आपको यहाँ पर ही दिख रही होगी, तो इस लाइन को हम लोग लेमन डिसकॉन्टिन्यूटी बोलते हैं, ठीक है। अब इनर कोर के टेम्परेचर की बात करें तो यहाँ का जो तापमान होता है वो लगभग 7200 से लेकर 8500 डिग्री फ़ारेनहाइट के आसपास तक का देखने को मिलेगा। अगर इसको हम सेल्सियस में देखें तो 4000 से लेकर 4700 डिग्री सेल्सियस के आसपास का टेम्परेचर, यानी बहुत बहुत ज़्यादा गर्म टेम्परेचर यहाँ पे नज़र आता है। बाकी यहाँ पर अर्थ की लेयर्स के बारे में, पूरे स्ट्रक्चर के बारे में बात करें तो अलग अलग लेयर्स होती हैं। एक होता है सबसे ऊपर, वो होती है क्रस्ट, एक होती है मेंटल, देन आता है आउटर कोर, देन आता है इनर कोर। हमने आउटर कोर, इनर कोर समझा। आओ थोड़ा सा क्रस्ट और मेंटल के बारे में पढ़ लेते हैं। तो अर्थ जो है हमारी मेजरली तीन लेयर से मिलकर बनी हुई है। तो आप कहोगे वेट, अभी तो आपने बोला था चार लेयर। हाँ, जो ये कोर है ना, ये दो में बढ़ जाती है, आउटर कोर, इनर कोर। वैसे काउंट करोगे तो यहाँ पर आपको ओवरऑल जो है ना तीन देखने को मिलती है, है ना। लेकिन मैंने आपको सिंपल शब्दों में वैसे बता दिया था। तो तीन लेयर, क्रस्ट, मेंटल, कोर, और कोर को हम दो में बांट देते हैं, इनर कोर, आउटर कोर है, तो आप इस प्रकार से चार को काउंट कर सकते हो। पहले ही सबसे पहली लेयर, सबसे ऊपर वाली लेयर की क्रस्ट की हम बात कर रहे हैं, जिसके ऊपर हम लोग रहते हैं, है ना, इसके ऊपर वाले लेयर पर हम रहते हैं। तो क्रस्ट की जब हम बात करते हैं तो ये जो क्रस्ट है ना, ये एक आउटसाइड लेयर है, बिल्कुल बाहरी वाली लेयर आपको देखने को मिलती है। ये किससे बनी हुई है? ये जो क्रस्ट वाली लेयर है ना, ऊपर वाली, ये बनी हुई है किससे? सॉलिड रॉक, हमारी चट्टानें हो गई, बेसल्ट हो गया, ग्रेनाइट हो गया, उन सब चीज़ों से मिलकर बनी हुई है। देन इसके नीचे वाली आ जाती है मेंटल। क्रस्ट हुआ, क्रस्ट के नीचे जस्ट मेंटल नजर आएगी। अब जो ये मेंटल वाली पूरी लेयर है ना, ये लगभग 2900 किलोमीटर थिक है, मोटी, इतनी मोटी लेयर ये देखने को मिलती है। और यहाँ पे क्या है, हॉट डेंस आयरन, मैग्नीशियम, उसके बाद में मैग्नीशियम रिच सॉलिड रॉक्स वगैरह यहाँ पर नजर आती हैं। फिर आता है इसके अंदर कोर हमारा। कोर बिल्कुल सेंटर वाला हिस्सा है, कोर दो भागों में बटा हुआ है, मैंने आपको बताया। ये तो अपन का हो गया आउटर कोर और ये अंदर वाला हो गया इनर कोर।
आउटर कोर जो है ये बना है किससे? निकल और आयरन से और मॉल्टन रॉक से। बाकी जो इनर कोर देखोगे यहाँ पर मेजरली आप देख पाओगे आयरन देखने को मिल जाता है, ठीक है ना। तो इस प्रकार से आप चीज़ों को ध्यान में रख सकते हो, ठीक है। क्लियर हो गई बात, समझ में आ गया। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट न्यूज़ आर्टिकल पर आते हैं। अगला आर्टिकल बात करता है ऑलिव रिडले टर्टल के बारे में। तो ऑलिव रिडले टर्टल रिसेंटली काफ़ी चर्चा में आया। अच्छा, चर्चा में क्यों आया? हाल ही में लगभग सौ से ज़्यादा जो ऑलिव रिडले टर्टल्स हैं उनकी मृत्यु हो गई है, या फिर आप कह सकते हो वो डेड टर्टल्स, मरे हुए टर्टल्स पाए गए हैं। कहाँ पर? गोदावरी रीजन में। इंडिया का जो ईस्ट कोस्ट वाला रीजन है, गोदावरी रीजन, वहाँ पर सौ से ज़्यादा जो ये ऑलिव रिडले टर्टल है वो मरे हुए पाए गए हैं। इस वजह से यहाँ पर ये ऑलिव रिडले टर्टल चर्चा में है। तो डिस्कस कर लेते हैं, क्योंकि ऐसा कोई भी जानवर चर्चा में होता है तो एग्जामिनेशन में पॉसिबिलिटी है कि हंड्रेड परसेंट आपसे क्वेश्चन बन जाए। और ऑलिव रिडले टर्टल एक ऐसा टॉपिक है जो कि पूरे साल न्यूज़ में रहता है। तो ऑलिव रिडले टर्टल्स की बात करेंगे तो बहुत छोटे साइज़ के, छोटे साइज़ के और बहुत ज़्यादा मात्रा में पाए जाने वाले टर्टल हैं। पूरे दुनिया में भरपूर मात्रा में इन टर्टल्स की संख्या मिलती है, ठीक है। प्लस यहाँ पे ये लोग साथ में मिलकर अंडे देने का काम भी करते हैं। ढेर सारे, एक बार में इनका एक समय होता है कि ढेर सारे जो टर्टल्स साथ में मिलकर एक साथ बहुत सारे अंडे दे देते हैं, है ना, ये यहाँ पर बताया जा रहा है। दूसरा यहाँ पे ये जो टर्टल्स होते हैं कार्निवोर होते हैं, यानी कि जो मीट वगैरह होता है उसको खाना ये ज़्यादा पसंद करते हैं। इनका नाम ऑलिव रिडले टर्टल क्यों पड़ा? नाम इसलिए पड़ा क्योंकि इनका ऊपर का कलर ऑलिव कलर है, थोड़ा हरा कलर सा यहाँ पर नज़र आ रहा है, इसी की वजह से यहाँ पर इनका नाम ऑलिव रिडले टर्टल पड़ा, ठीक है। बात क्लियर हो गई। हैबिटेट कहाँ कहाँ पर पाए जाते हैं? तो मेजरली ये वार्म वाटर के अंदर, जो हमारा पैसिफिक, एटलांटिक और इंडियन ओशन है, ध्यान रखना बहुत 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 इंपॉर्टेंट है। जो हमारा पैसिफिक ओशन है, एटलांटिक ओशन है और इंडियन ओशन है, इन तीनों ओशंस में ये ऑलिव रिडले टर्टल पाया जाता है। और इंडिया में यहाँ पर एक एरिया है जो कि ऑलिव रिडले टर्टल के लिए बहुत फेमस है। वो कौन सा है? वो है ओडिशा का गाहिर माथा मैरीन सेंचुरी। तो गाहिर माथा मैरीन सेंचुरी कहाँ पर है? ये आप ओडिशा का मैप देख पा रहे होंगे। इस ओडिशा के मैप में आप इस प्रकार से आगे आओगे ना, तो मैं यहाँ पर आपको लेकर चलता हूँ। ये ये जो मैं सर्कल ड्रॉ कर रहा हूँ ना, ये यही है गाहिर माता मैरीन वाइल्ड लाइफ सेंचुरी। यहीं पर भरपूर मात्रा में ये ऑलिव रिडले टर्टल पाए भी जाते हैं और बहुत ज़्यादा ब्रीडिंग भी करते हैं, ठीक है। बहुत सारे यहाँ पर टर्टल्स पैदा भी होते हैं। दूसरा, इन टर्टल के कंजर्वेशन स्टेटस के बारे में बात करें तो आईयूसीएन के अंदर में इनको वल्नरेबल कैटेगरी में रखा गया है, यानी कि इनकी प्रजाति काफ़ी खतरे में। और देखो यही चीज़ आपको ध्यान में रखनी होती है, बहुत इंपॉर्टेंट एग्जामिनेशन में यही पूछी जाती है। तो ऑलिव रिडले टर्टल का आईयूसीएन स्टेटस वल्नरेबल में है और वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972 में इसको शेड्यूल वन में रखा गया है, हाई प्रोटेक्शन दी गई है। साइट्स में अपेंडिक्स वन में कवर किया गया, यानी कि इंटरनेशनल जो व्यापार होता है उसके ऊपर काफ़ी सारी रोक टोक देखने को मिलती है इस टर्टल को लेकर, ठीक है। बाकी यहाँ पे बात करेंगे जो ये इनिशिएटिव है ना, सॉरी एक इनिशिएटिव हमने चला रखा है ऑलिव रिडले टर्टल की सुरक्षा करने के लिए, और वो कौन सा इनिशिएटिव है? वो है ऑपरेशन ओलिविया। ध्यान रखना कौन सा ऑपरेशन है, ऑपरेशन ओलिविया। आपसे पूछा जाए ऑपरेशन ओलिविया किस चीज़ से रिलेटेड है, तो ध्यान रखना ऑलिव रिडले टर्टल से रिलेटेड है। तो हमने इसको चलाया था ताकि हम ढेर सारे ऑलिव रिडले टर्टल्स को बचा सकें, इनकी सुरक्षा कर सकें।
नेक्स्ट इंपॉर्टेंट न्यूज़ आर्टिकल पर आते हैं। अगला आर्टिकल बात करता है नोरो वायरस के बारे में। क्या है नोरो वायरस का पूरा कॉन्सेप्ट समझते हैं, आखिरकार क्यों है चर्चा में, वो भी क्लियर करेंगे। तो केरला का हेल्थ डिपार्टमेंट है, इन्होंने हाल ही में कंफर्म किया नोरो वायरस के कुछ केसेस को। नोरो वायरस के केस निकल कर आए हैं जहां पर क्लास फर्स्ट का जो स्टूडेंट है, खासकर एर्नाकुलम डिस्ट्रिक्ट के अंदर, वो नोरो वायरस से पीड़ित था। तो इस वजह से नोरो वायरस अभी चर्चा में आया और कभी कभी ये चर्चा में आता है। तो क्या है नोरो वायरस, आओ समझते हैं। नोरो वायरस को हम लोग विंटर वॉमिटिंग बग के नाम से भी जानते हैं। आपसे क्वेश्चन बन जाए विंटर वॉमिटिंग बग क्या है और नीचे आपको अलग अलग वायरस के नाम दे दिए जाएँ तो बता देना ये एक प्रकार का नोरो वायरस है जो कि कहीं ना कहीं उल्टी और डायरिया जैसी प्रॉब्लम्स को क्रिएट करने लगता है और ज़्यादातर यहाँ पर आप कह सकते हो कि सर्दियों में नोरो वायरस होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। अब यहाँ पर एक इन्फेक्शन एजेंट है ये, मतलब मैं आपको बताऊँ तो जो मोस्ट कॉमन इन्फेक्टिव एजेंट है ना, मतलब कि क्या किस चीज़ से ये इन्फेक्शन फैलता है, वो है आपने कोई गंदा खाना खा लिया हो, बासी खाना खा लिया हो, उसके अंदर कोई बैक्टीरिया हो, तो उसके अंदर कोई वायरस हो, क्योंकि ये वायरस है, बैक्टीरिया की बात करें उसके अंदर कोई वायरस हो, तो उसकी वजह से भी यहाँ पर ये जो खाने की वजह से, गंदे पानी की वजह से यहाँ पर ये जो बीमारी है वो फैलती चली जाती है। ये जो वायरस है स्प्रेड हो सकता है, एक इंसान से दूसरे इंसान में भी फैल सकता है अगर वो दोनों डायरेक्ट कॉन्टैक्ट में आते हैं तो। ठीक है, सिम्टम्स की बात करें तो जो गैस्ट्रोएंटेरिटीज़ हैं, यहाँ पर आप देख पाओगे जो हमारा पूरा का पूरा इंटेस्टाइन वाला सिस्टम है ना, ये बुरी तरह से अफेक्ट होता है। यहाँ पर हमारा स्टमक हो गया या इंटेस्टाइन हो गया, उसके अंदर सूजन होने लगती है। स्मॉल इंटेस्टाइन या लार्ज इंटेस्टाइन, ये हो गया स्टमक, ये पूरा का पूरा जो सिस्टम है वो बिगड़ जाता है जब भी कभी नोरो वायरस हिट होता है किसी भी बॉडी को तो। और इसकी वजह से डायरिया, वॉमिटिंग, नौसिया, स्टमक में दर्द होना, तो इस प्रकार की प्रॉब्लम्स यहाँ पे नज़र आती हैं। इवन यहाँ पर कह सकते हो कि सर में दर्द होना, बुखार हो जाना, पूरे मांसपेशियों में दर्द होना, मसल्स में पेन होना, ये सारी चीज़ें कॉमन है। ये सब आपको लक्षण देखने को मिलेंगे, सिम्टम्स देखने को मिलेंगे नोरो वायरस के समय में। सबसे प्रॉब्लम वाली बात यहाँ पर यह है कि जो सिम्टम्स हैं वो 12 से 48 घंटे बाद दिखाई पड़ते हैं। यानी एक इंसान अगर नोरो वायरस की चपेट में आता है तो 12 से 48 घंटे बाद यहाँ पर उसको उसके लक्षण दिखाई पड़ेंगे। ठीक है, दूसरा, ज़्यादातर यहाँ पर ये बच्चों को या फिर जो बूढ़े लोग हैं उनको ये बुरी तरह से अफेक्ट करता है, या फिर ऐसे लोग जो कि दूसरी बीमारी से सफ़र कर रहे हैं उनको ज़्यादा परेशान करने में ये साबित होता है नोरो वायरस। सीवियरिटी की बात करें, यहाँ पर ये जो वायरस आउटब्रेक है, यहाँ पर मतलब इतना कुछ खतरनाक नहीं है, बट यहाँ पे क्वेश्चन ये है कि क्या ये फैल सकता है? बिल्कुल ये स्प्रेड हो सकता है और स्प्रेड होने की क्षमता इसके अंदर काफ़ी ज़्यादा है। ठीक है, फिर एक आर्टिकल लेंगे भार ओएस को लेकर। अब इसके बारे में डिस्कशन तो आपने कई बार कर लिया है, काफ़ी बार सुन लिया है, रिसेंटली मैंने The Hindu में पढ़ा था। इसको मैं दोबारा क्यों कवर कर रहा हूँ, क्योंकि बहुत सारे कमेंट आ रहे थे कि सर एक बार भार ओएस के बारे में Indian Express वाले वीडियो में बता दो, हम The Hindu का वीडियो नहीं देख पाए थे। मैंने बहुत सारे ऐसे कमेंट देखे थे और ये न्यूज़ में भी था। छोटा सा एक आर्टिकल था, मैंने सोचा चलो यार बता ही देते हैं, क्या दिक्कत है, है ना। आपके पास में एक जो नोट है वो तैयार हो जाएगा भार ओएस को लेकर। तो भार ओएस क्या है? ये एक इंडिया का मोबाइल ऑपरेटिंग सिस्टम है खुद का। मैं आपको समझाता हूँ, फिर से फिर से समझा रहा हूँ तो ध्यान से इस बात को सुन लेना। तो हाल ही में क्या हुआ है, भार ओएस एक इंडिजीनियस मोबाइल ऑपरेटिंग सिस्टम है, भारत का खुद का ऑपरेटिंग सिस्टम है।
इस सिस्टम को यहाँ पे डेवलप किया गया है J and K operation private limited के थ्रू। ये जो बॉडी है ये एक नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन है, आईआईटी मद्रास के एक फर्म कह सकते हो, ठीक है। इन्होंने यहाँ पर भार ओएस को बनाया है। कहोगे काम क्या है? जैसे आपको पता होगा कि हमारे नॉर्मल एंड्रॉयड फ़ोन्स होते हैं। अभी यहाँ पर मैं आपसे पूछूं आपके पास में कौन सा मोबाइल है, तो ज़्यादातर लोगों के पास में एंड्रॉयड मोबाइल्स होंगे या फिर आईओएस यानी कि आईफोन्स होंगे, एप्पल के मोबाइल होंगे, है ना। एंड्रॉयड या एप्पल, इन दोनों के अलावा कोई ऑपरेटिंग सिस्टम के बारे में आप जानते हो? कहोगे नहीं जानते हैं, सही बात है। तो अब इंडिया चाहता है एक तीसरा ऑपरेटिंग सिस्टम, एक सिक्योर ऑपरेटिंग सिस्टम को बनाने, और उसी सिस्टम का नाम वो है भार ओएस, जो कि हमने रिसेंटली तैयार कर लिया है, आईआईटी मद्रास की एक फर्म ने तैयार कर लिया है। इसके ऊपर टेस्टिंग जारी है। तो भार ओएस एक मोबाइल ऑपरेटिंग सिस्टम है, बिल्कुल एंड्रॉयड और आईओएस की तरह, ठीक है ना। तो यहाँ पर ये एक ऐसा सिस्टम है जहाँ पे गूगल का कोई जोर नहीं रहेगा। जैसे एंड्रॉयड सिस्टम है, गूगल का सिस्टम है, है ना। ये पूरा पूरा एंड्रॉयड गूगल का है। गूगल अपनी जैसी मर्जी चाहे वैसा इसमें आपने देखा होगा जब भी आप नया मोबाइल खरीद के लाते हो तो गूगल के सारे ऐप्स भरे पड़े मिलेंगे, चाहे क्रोम हो, यूट्यूब हो, सब कुछ ऑलरेडी प्री इंस्टॉल आपको मिलेगा, है ना। तो वो सब ऐसा भार ओएस में नहीं होने वाला। भार ओएस इंडिया का खुद का सिस्टम है, हम अपने हिसाब से इसको चलाएंगे। ये सपोर्ट करेगा दो चीज़ों को, नेटिव ओवर द एयर यानी नोटा, और दूसरा नो डिफ़ॉल्ट ऐप्स। ये क्या होते हैं आगे मैं आपको समझाऊंगा। दूसरा यहाँ पे बोला जा रहा है कि इसकी जो होम स्क्रीन है वो इस प्रकार से दिखाई पड़ेगी। होम स्क्रीन में यहाँ पर एक इंडियन फ्लैग आपको यहाँ पे नज़र आने वाला है। प्लस यहाँ पे आप अपने ऐप्स को, जो ऐप चाहिए वो सेलेक्ट कर सकते हो। जो फालतू के ऐप, जैसे अभी नॉर्मल एंड्रॉयड फ़ोन्स है ना, इसमें ढेर सारे फालतू के ऐप पड़े हुए हैं, ज़बरदस्ती वो फालतू के ऐप पड़े हुए हैं, आपने उनको आज तक ओपन भी नहीं किया होगा, लेकिन उसका आप कर नहीं सकते, वो अनइंस्टॉल भी नहीं होंगे, वो फ़ोन के अंदर प्री इंस्टॉल्ड ऐप्स आए हैं। तो यहाँ पे क्या होगा, ऐसा भार ओएस में नहीं है, आपको जिस ऐप की ज़रूरत है आप उन्हीं ऐप का यूज़ कर सकते हो। दूसरा इसके अंदर एक सिस्टम होने वाला है पास, बहुत इंपॉर्टेंट है। पास क्या है? प्राइवेट ऐप स्टोर सर्विस। जैसे हमारे प्ले स्टोर ये सब कुछ होता है ना, वैसे एक प्राइवेट ऐप स्टोर सर्विस होगा, यानी आपके पास में एक लिस्ट होगी, इस लिस्ट में ये ये कुछ ऐप्स के नाम होंगे। तो क्या हो गया, ये ऐप्स वो ऐप्स होंगे जो कि सबसे सिक्योर्ड ऐप्स होंगे, यानी इंडिया उसकी गारंटी लेगा, हमारी सरकार उसकी गारंटी लेगी कि भैया ये ऐप अगर आप यूज़ कर रहे हो ना तो आपका कोई भी डेटा इधर से उधर कभी भी नहीं होगा। तो ये यहाँ पर एक सिस्टम दिया गया है प्राइवेट ऐप स्टोर सर्विस का, यानी पास का, कि अगर कोई यहाँ पर कोई ज़्यादा ही अपने एक तरीके से सिक्योरिटी चाहता है तो वो पास वाले ऐप्स यानी इस लिस्ट वाले ऐप को यूज़ कर सकता है। आपकी बिल्कुल सेफ्टी को इंश्योर किया जाएगा, गारंटी दी जाएगी, ठीक है। अभी मैंने आपको बताया था ये जो सिस्टम है ये नोटा और नो डिफ़ॉल्ट ऐप पर काम करेगा। नोटा क्या होता है? सिक्योरिटी अपडेट, यानी कि आपके फ़ोन में जैसे ही अपडेट आएगा आपको बार बार अपडेट करने की ज़रूरत नहीं, ऑटोमेटिकली अपडेट्स यहाँ पर होते रहेंगे। ऑटोमेटिकली यहाँ पर जितना अपडेट आएगा इस, इस सिस्टम में, इस ऑपरेटिंग सिस्टम में, वो सब आपके फ़ोन में आता रहेगा, बार बार अपडेट करने की आवश्यकता नहीं है। फिर एक आता है नो डिफ़ॉल्ट ऐप सेटिंग। मैंने आपको बताया कि यहाँ पर देखो देखो कोई भी फालतू ऐप आपको यूज़, जो ऐप आपको यूज़ करना है, जो आप यूज़ करना चाहते हो उन्हीं को यूज़ करोगे, फालतू के आप ऐप्स को हटा दोगे। यहाँ पे कोई भी सिस्टम प्री इंस्टॉल ऐप का नहीं है, आपको कोई ज़बरदस्ती ऐप नहीं दिया जाएगा पहले से मोबाइल में, आप जो यूज़ करना चाहते हो वो यूज़ कर सकते हो, ठीक है। तो ये भार ओएस सिस्टम है।
नेक्स्ट इंपॉर्टेंट न्यूज़ आर्टिकल पर आते हैं। अगला आर्टिकल है, हमने इसको पिछले समय पर मिस कर दिया था क्योंकि आपको बताया पिछले बीच में दो चार दिन वीडियो नहीं आया था, तो मैंने थोड़ा थोड़ा कंटेंट रेडी कर लिया था, तो वो भी मैंने इसके अंदर डाल दिया है। लास्ट आर्टिकल है, डिस्कस कर लेते हैं, रेलिवेंट है। नेशनल वोटर्स डे के बारे में डिस्कस करेंगे। तो अभी तो वैसे हम February में आ चुके हैं, लेकिन कोई बात नहीं, रिसेंटली 25 जनवरी को नेशनल वोटर्स डे का सेलिब्रेशन हुआ है, ठीक है। तो नेशनल वोटर्स डे क्या है आओ जानते हैं। जो हमारा इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया, आपको पता होगा इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया का काम क्या है। हमारे पूरे भारत भर में जितने भी इलेक्शंस होते हैं, चुनाव होते हैं, उनको कंडक्ट करवाने का काम होता है, जो बड़े इलेक्शंस होते हैं, ठीक है। तो election commission of India celebrate election commission of India ने सेलिब्रेट किया है अभी तेरहवां नेशनल वोटर डे। तो 25 जनवरी को ये नेशनल वोटर डे का सेलिब्रेशन किया गया था। नेशनल वोटर डे हम लोग सेलिब्रेट कर रहे हैं 25 जनवरी को हर साल 2011 से लगातार। 2011 से हम इसको सेलिब्रेट कर रहे हैं। और इस दिन एक खास बात भी है क्योंकि 25 जनवरी को इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया नाम की बॉडी को बनाया गया था, तो इसका फाउंडेशन डे का भी सेलिब्रेशन हम लोग करते हैं इसी दिन की तहत, तो आप ऐसा ध्यान में रख सकते हो। खासकर 25 जनवरी 1950 में जब हमने इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया को बनाया था, तो उसके फाउंडेशन डे की तरह भी इस दिन को हम देखते हैं, तो नेशनल वोटर्स डे की तरह इसको सेलिब्रेट किया जाता है, ठीक है। इसका मेन पर्पज़ है हम लोग क्या कर सकें, हमारे पूरे देश भर में इलेक्शन के बारे में एक अवेयरनेस फैला सकें, जितने भी नागरिक हैं उनके उनको हम लोग बता सकें, समझा सकें इलेक्शंस के बारे में, और उनको एंकरेज कर सकें कि भैया आपको इलेक्शन में पार्टिसिपेट करना है। इलेक्शन एक बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है आपके ज़िंदगी का, आपने ज़रूर से पार्टिसिपेट करना होता है जब जब इलेक्शंस आएंगे। दूसरा, आपकी साल 2023 में election sorry national voters day का थीम क्या है, ये ध्यान रखना, विषय क्या है। अब ये चीज़ एज इट इज़ रटनी होती है क्योंकि डायरेक्टली एग्जामिनेशन में आपसे सवाल बन सकता है, तो थीम हम बदल नहीं सकते, थीम एज इट इज़ रटना होता है। तो थीम में अगर हम लोग बात करें वो है nothing like voting I vote for sure. Nothing like voting I vote for sure, ये इसका थीम है आपकी बार का नेशनल वोटर्स डे का। बात क्लियर हो गई? चलो जी आगे आते हैं। अब समय आता है हमारा प्रीलिम्स रैपिड फायर का। आई होप आपको मज़ा आया होगा, बहुत सारी चीज़ें आपने बहुत अच्छे से समझ ली होंगी। अब क्वेश्चन हम लोग करेंगे, अब टाइम है आपकी प्रैक्टिस करने का कि आपने कितना कुछ सीखा है। लगातार मैं पहले सारे के सारे क्वेश्चंस रीड करता हुआ चलूंगा, आप इसके आंसर देते हुए चलना, फिर लास्ट में मैं एक साथ सारे क्वेश्चंस का जो एक्सप्लेनेशन है, सारे के सारे क्वेश्चंस के जो आंसर्स है वो इकट्ठे दे दूंगा। जब मैं सारे क्वेश्चंस बताऊंगा ना आपको, जब आप आंसर दे रहे होंगे तो लिख लेना कि भैया मैंने कितने क्वेश्चन सही किए हैं, कितने गलत किए हैं, और स्कोर कमेंट सेक्शन में लिखे बिना जाना नहीं है, ठीक है। चलो आते हैं फर्स्ट क्वेश्चन पर। पहला क्वेश्चन बोलता है consider the following statements regarding molecular clouds. अभी हमने मॉलिक्यूलर क्लाउड्स के बारे में पढ़ा था, तो मॉलिक्यूलर क्लाउड्स को लेकर आपको दो स्टेटमेंट्स दिए गए। पहला स्टेटमेंट देखो, ये एक मोस्ट कॉमन मॉलिक्यूल है जो कि क्लाउड्स के अंदर यानी बादलों में पाया जाता है, और खासकर इसके अंदर जो हीलियम है ना, मतलब ये जो क्लाउड्स बना हुआ है अलग अलग चीज़ों से मिलकर बना हुआ है, मैंने आपको बताया था, तो इसमें जो मोस्ट कॉमन चीज़ है वो है हीलियम। हीलियम भी यहाँ पर इसके अंदर पाया जाता है। क्या ऐसा है? दूसरा स्टेटमेंट बोलता है ये जो क्लाउड्स है ना, इनका टेम्परेचर, इनका जो तापमान है वो बहुत ज़्यादा होता है, बहुत हाई टेम्परेचर होता है। बताओ कौन सा स्टेटमेंट सही है? Option A one only, option B two only, option C दोनों सही है, फिर ऑप्शन डी दोनों के दोनों गलत हैं। बहुत ध्यान से सुनते हुए यहाँ पर क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करना। अगले प्रश्न की तरफ आते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन जो है हमारा वो बात करता है यहाँ पर जोरावर के बारे में। अभी जोरावर के बारे में अभी हमने डिस्कशन किया है। क्वेश्चन क्या बोलता है, which one of the following is the best description of Zorawar that was in the news recently. Zorawar नाम हाल ही में चर्चा में था। बताओ जोरावर को जो क्या, जोरावर जो वर्ड है ना ये किस चीज़ को सूट करता हुआ नजर आएगा। पहला, क्या जोरावर एक medium altitude long endurance UAV यानी एक ड्रोन है। दूसरा, एक अनमैन्ड कॉम्बैट एरियल व्हीकल है। तीसरा, लाइट टैंक है, या फिर एक स्टेल्थ डिस्ट्रॉयर है। बताओ जोरावर आखिरकार क्या है। आगे आते हैं उसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन हमारा बात करता है टेथर्ड ड्रोन्स के बारे में। तो with reference to tethered drones, जो टेथर्ड ड्रोन्स होते हैं इसके रेफरेंस में आपको दो स्टेटमेंट्स दिए गए हैं, बताना है कौन सा स्टेटमेंट सही है। पहला स्टेटमेंट, टेथर्ड ड्रोन जो होता है ना इसके अंदर एक बेस स्टेशन भी होता है जो कि धरती पर रखा रहेगा और उस बेस स्टेशन से हम इस ड्रोन को कनेक्ट कर देते हैं, जोड़ देते हैं केबल के माध्यम से। ये हुआ पहला स्टेटमेंट। दूसरा स्टेटमेंट, ये जो ड्रोन्स होते हैं ना ये इनको काफ़ी खतरा होता है किस चीज़ का, क्योंकि इसमें बहुत ज़्यादा मिस्टेक होती रहती है, बहुत ज़्यादा टेक्निकल और ह्यूमन एरर होता रहता है बार बार। बताओ यहाँ पर कौन सा स्टेटमेंट सही है। Option A one only, option B two only, option C दोनों सही है, या फिर ऑप्शन डी दोनों के दोनों गलत हैं। आगे आते हैं उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन बात करता है डिफरेंट लेयर्स ऑफ अर्थ के बारे में। अभी हमने थोड़ी देर पहले बात की है। तो consider the following statements regarding the different layers of earth. Bharat की जो अलग अलग लेयर्स हैं उसको लेकर आपको दो स्टेटमेंट्स दिए गए हैं, बताना है कौन सा स्टेटमेंट सही है। पहला स्टेटमेंट बोलता है कि जो अर्थ का क्रस्ट है वो सॉलिड रॉक ज़्यादातर बेसल्ट और ग्रेनाइट से मिलकर बना हुआ है। दूसरा स्टेटमेंट बोलता है कि जो अर्थ का आउटर कोर है, ये जो आउटर कोर है ये लिक्विड से बना हुआ है और साथ ही साथ में यहाँ पर निकल, आयरन और मोल्टन रॉक से मिलकर बना हुआ है। बताओ कौन सा स्टेटमेंट सही है। Option A one only, option B two only, option C दोनों सही या फिर ऑप्शन डी दोनों के दोनों गलत हैं। आगे आते हैं उसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन बात करता है नोरो वायरस के बारे में। तो with reference to norovirus again आपको दो स्टेटमेंट्स दिए गए हैं, बताना है कौन सा स्टेटमेंट सही है। पहला स्टेटमेंट, नोरो वायरस को हम लोग विंटर वॉमिटिंग बग के नाम से भी जानते हैं। दूसरा स्टेटमेंट, ये इन्फेक्शन मतलब ये बेसिकली इन्फेक्शन फैलता है थ्रू कॉन्टेमिनेटेड वाटर और फूड, जो गंदा खाना है, फूड है और साथ ही साथ में यहाँ पर जो पानी है उसके माध्यम से ये इन्फेक्शन फैलता है। बताओ यहाँ पर कौन सा स्टेटमेंट बिल्कुल सही है। Option A one only, option B two only, option C दोनों सही हैं या फिर ऑप्शन डी दोनों के दोनों गलत हैं। आगे आते हैं उसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन बात करता है भार ओएस। भार ओएस जो कि हाल ही में न्यूज़ में देखने को मिला है, ये क्या है? ऑप्शन ए एक मोबाइल ऑपरेटिंग सिस्टम है, ऑप्शन बी एक नया सेमीकंडक्टर है, ऑप्शन सी एक एक्सोप्लैनेट है, या फिर इनमें से कुछ नहीं। बताओ यहाँ पर इसका सही उत्तर बहुत सिंपल सा है, ये तो गलत होना ही नहीं चाहिए बिल्कुल भी।
अगले क्वेश्चन की तरफ आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन बात करता है ऑलिव रिडले टर्टल को लेकर। तो ऑलिव रिडले टर्टल के रेफरेंस में अगेन आपको दो स्टेटमेंट्स दिए गए हैं। पहला स्टेटमेंट बोलता है कि ये जो टर्टल है ये पाया जाता है पैसिफिक ओशन के अंदर में। दूसरा स्टेटमेंट बोलता है कि इसको हमने आईयूसीएन रेड लिस्ट में एंडेंजर्ड स्पीशीज़ के अंदर में रखा हुआ है। बताओ कौन सा स्टेटमेंट सही है। पहला स्टेट सॉरी पहला ऑप्शन बोलता है वन ओनली, दूसरा ऑप्शन टू ओनली, तीसरा ऑप्शन दोनों सही है, फिर चौथा ऑप्शन दोनों के दोनों गलत हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा बात करता है नेशनल वोटर्स डे के बारे में। तो अभी नेशनल वोटर्स डे का सेलिब्रेशन किया गया है, उसके रेफरेंस में आपको दो स्टेटमेंट्स दिए गए हैं, बताना है कौन सा स्टेटमेंट सही है। पहला स्टेटमेंट, नेशनल वोटर्स डे को हम सेलिब्रेट करते हैं ताकि हम लोग रिपब्लिक डे के सेलिब्रेशन को सेलिब्रेट कर सकें, यानी कि 26 जनवरी के दिन पर हम लोग यहाँ पर सेलिब्रेशन करते हैं नेशनल वोटर्स डे का। दूसरा जो थीम है नेशनल वोटर्स डे का 2023 का, यानी अब की बार का, वो है nothing like voting I vote for sure. बताओ कौन सा स्टेटमेंट सही है। पहला स्टेटमेंट सॉरी पहला ऑप्शन बोलता है वन ओनली, दूसरा ऑप्शन टू ओनली, तीसरा ऑप्शन दोनों सही है, या फिर चौथा ऑप्शन दोनों के दोनों गलत हैं। आगे आते हैं उसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अब यहाँ पर क्वेश्चन हो चुके हैं समाप्त। आई होप आपने यहाँ पर काफ़ी सारे क्वेश्चंस बिल्कुल सही सही अटैम्प्ट किए होंगे। अब कितने सही अटैम्प्ट किए हैं वो आपको अब पता चलेगा। मैं लगातार आपको सारे क्वेश्चंस के आंसर्स बताता हुआ चलूँगा। तो आखिरी क्वेश्चन से हम आंसर को देखना स्टार्ट करेंगे। आपसे नेशनल वोटर्स डे के बारे में पूछा गया था, तो नेशनल वोटर्स डे के बारे में जो दो स्टेटमेंट्स दिए गए इसमें से कौन सा सही है। इसका ऑप्शन है टू ओनली। पहला गलत है क्योंकि हमें पता है कि ये जो नेशनल वोटर डे है इसको हम सेलिब्रेट करते हैं हर साल 25 जनवरी को। 25 जनवरी को इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया का फाउंडेशन डे भी सेलिब्रेट किया जाता है, तो ये भी एक रीज़न है। तो पहला स्टेटमेंट तो हो गया गलत। दूसरा स्टेटमेंट, साल 2023 का जो नेशनल वोटर्स डे का थीम है वो है nothing like voting I vote for sure, ये बिल्कुल सही है। ऑप्शन टू हमारा सही है, तो option B is the correct answer. Next question पर देखते हैं। फिर यहाँ पे आपसे पूछा गया था ऑलिव रिडले टर्टल को लेकर। तो पहला स्टेटमेंट आपको दिया गया कि ऑलिव रिडले टर्टल पाए जाते हैं पैसिफिक ओशन के वार्म वाटर्स में। बिल्कुल सही बात है, मैंने आपको बताया था पैसिफिक ओशन, अटलांटिक ओशन और इंडियन ओशन, यहाँ पर ये ऑलिव रिडले टर्टल पाए जाते हैं। दूसरा स्टेटमेंट बोलता है कि आईयूसीएन के अंदर में इनको एंडेंजर्ड स्पीशीज़ के अंदर में कवर किया गया, ये बिल्कुल गलत है क्योंकि अभी आपको मैंने बताया कि ये वल्नरेबल कैटेगरी में रखा गया है, ना कि एंडेंजर्ड स्पीशी के अंदर में। और यही चीज़ पूछी जाती है, तो इस वजह से आपकी पहले से ही प्रैक्टिस चल रही है इस चीज़ की, ठीक है। तो आपका स्टेटमेंट टू गलत है, पहला सही है और इसका आंसर जो है आपका ऑप्शन ए हो जाएगा वन ओनली। अगले क्वेश्चन पर आते हैं। फिर आपसे पूछा गया भार ओएस, भार ओएस जो कि रिसेंटली न्यूज़ में था, बताओ ये क्या है। तो ऑप्शन ए एक मोबाइल ऑपरेटिंग सिस्टम है, ऑप्शन बी एक नया सेमीकंडक्टर है, ऑप्शन सी एक एक्सोप्लैनेट है, या फिर इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही उत्तर है एक ऑपरेटिंग सिस्टम है। आपको पता होगा एंड्रॉयड का टक्कर देने वाला एक भार ओएस सिस्टम देखने को मिल जाता है। फिर बात आती है नोरोवायरस की। तो नोरोवायरस के रेफरेंस में अगेन आपको दो स्टेटमेंट्स दिए गए हैं, बताना है कौन सा सही है। पहला, इसको हम विंटर वोमिटिंग बग के नाम से जानते हैं, बिल्कुल सही बात है। दूसरा, ये बीमारी गंदे खाने और फूड की वजह से फैल सकती है, ये भी बिल्कुल सही बात है। तो ऑप्शन सी हमारा बिल्कुल सही है, बोथ वन एंड टू।
फिर नेक्स्ट क्वेश्चन में आपसे पूछा गया था लेयर्स ऑफ द अर्थ के बारे में। तो पहला स्टेटमेंट बोलता है यहाँ पर यह कि जो अर्थ का मेजर क्रस्ट है, यानी कि जो ऊपर वाली लेयर है, वो सॉलिड रॉक ज़्यादातर बेसल्ट और ग्रेनाइट से मिलकर बनी हुई है, बिल्कुल सही स्टेटमेंट है। दूसरा, जो अर्थ का आउटर कोर आपको देखने को मिलता है ये वाला, ये लिक्विड है और निकल, आयरन और मोल्टन रॉक से मिलकर बना हुआ है, तो दूसरा स्टेटमेंट भी सही है, भी मैंने आपको बताया था। अच्छा, जो इसका इनर कोर है वो किससे मिलकर बना हुआ है आप बता सकते हो। अभी तो ये मैंने आउटर कोर के बारे में बताया है, इनर कोर किससे मिलकर बना हुआ है ज़रा नीचे कमेंट सेक्शन बताओ। तो इसका वैसे आंसर क्या हो जाएगा, option C both one and two, दोनों स्टेटमेंट सही है। फिर आपसे पूछा गया था टेथर ड्रोन्स के बारे में, तो with reference to tether drones बताओ कौन सा स्टेटमेंट सही है। तो यहाँ पर आपको पहला स्टेटमेंट दिया गया है ये ड्रोन वो हैं जो कि अपने नीचे बेस स्टेशन से कनेक्ट होते हैं। बेस स्टेशन जो कि पृथ्वी पर रखा जाएगा, इससे एक केबल होगा, ऊपर ड्रोन उड़ रहा होगा, ये सही बात है, अभी हमने एक पिक्चर भी देखा था, है ना। तो पहला स्टेटमेंट सही है। फिर दूसरा स्टेटमेंट बोलता है कि जो ये ड्रोन्स है ना, यहाँ पर टेक्निकल और ह्यूमन एरर बहुत ज़्यादा देखने को मिलते हैं, तो ऐसा यहाँ पर बिल्कुल नहीं है, मैंने आपको बताया था ऐसे एरर आपको कम नज़र आते हैं। तो हमारा जो ऑप्शन ए है वो केवल आपको सही देखने को मिलेगा। अगले क्वेश्चन पर आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में आपसे पूछा गया था लाइट टैंक जोरावर के बारे में। तो वैसे तो यहाँ पर क्वेश्चन ये था कि जोरावर एक जो टर्म है ये रिसेंटली न्यूज़ में था, इसके रेफरेंस से बताओ कौन सी चीज़ है जो कि सूट कर रही है। ये एक medium altitude long endurance UAV है, या एक अनमैन्ड कॉम्बैट एरियल व्हीकल है, या एक लाइट टैंक या फिर स्टेल्थ डिस्ट्रॉयर। तो सही ऑप्शन यहाँ पर यह है, ये एक बेसिकली लाइट टैंक है। फिर उसके बाद में आखिरी क्वेश्चन आपसे पूछा गया था मॉलिकुलर क्लाउड्स को लेकर। तो मॉलिकुलर क्लाउड्स के रेफरेंस में आपसे पहला स्टेटमेंट दिया गया कि मोस्ट कॉमन जो मॉलिक्यूल इस क्लाउड में देखने को मिलता है वो है हीलियम। गलत बात है, यहाँ पर मैंने आपको बताया था डस्ट, गैस और हाइड्रोजन। हाइड्रोजन है, हीलियम नहीं है, ध्यान रखना। तो पहला स्टेटमेंट तो हो गया गलत। दूसरा स्टेटमेंट बोलता है ये जो क्लाउड्स होते हैं इनका टेम्परेचर बहुत ज़्यादा हाई होता है, ये भी गलत है। मैंने आपको बताया था बहुत लोवेस्ट टेम्परेचर यहाँ पर इन क्लाउड्स का देखने को मिलता है, जब मैंने आपको मॉलिक्यूलर क्लाउड के साथ साथ डार्क नेबुला पढ़ाया था, याद आ रहा होगा, ठीक है। तो ये थे हमारे आज के सारे के सारे प्रीलिम्स रैपिड फायर के क्वेश्चंस। तो आपका प्रीलिम्स रैपिड फायर का क्या स्कोर आया है नीचे कमेंट सेक्शन में अपना स्कोर ज़रूर से लिख कर जाना, और सारे आंसर्स भी नीचे कमेंट सेक्शन में लिख कर जाना, ठीक है ना। नीचे कमेंट में भी देखो, आप लाइव चैट में आंसर लिख देते हो, ठीक है, इकट्ठे एक साथ कमेंट में भी लिख दिया करो, इससे पता चलता रहता है हाँ कौन कौन टेस्ट दे रहा है रेगुलर बेसिस पर। चलो फिर मिलते हैं आप लोगों से अगले वीडियो में। आज के लिए bye bye, have a nice day, thank you and जय हिंद।